बिहार विधान परिषद में नेता प्रतिपक्ष सम्राट चौधरी अभी हमारे साथ हैं, उनसे हम बात करते हैं। सम्राट जी, आप लोग जेपी को अपमानित करते हैं, उस पर राजनीति शुरू कर दिए हैं, आप लोग जानते नहीं हैं जेपी के बारे में कुछ।
स्वाभाविक है, इसका मतलब नीतीश कुमार ने गलत ट्रेनिंग बिहार के लोगों को दिया है, फीडबैक गलत दिया है। जेपी की विचारधारा गलत थी क्या? जेपी की विचारधारा यदि ये गलत थी कि कांग्रेस मुक्त भारत बनाना है तो बताएं, यही तो नरेंद्र मोदी जी कर रहे हैं। इस देश में गा, गांधी के बाद गांधी ने जो सात सूत्री दिया वो भी नीतीश कुमार जी भूल गए, तो हम लोग क्या करें? वो बूढ़े हो गए, हम लोग थोड़े बूढ़े हुए हैं, अभी तो हम लोग जवान हैं। जो बूढ़े हो गए उनसे पूछिए, वो सब बात भूल जाते हैं। वो कह रहे हैं क्योंकि अब तो ऐसा ऐसा लोग मुख्यमंत्री है सत्रह बरस से, तो क्या कीजिएगा बिहार का? बिहार के लिए अपमान की बात होगी। दुर्भाग्य है बिहार का कि ऐसा आदमी मुख्यमंत्री है सत्रह बरस से।
कांग्रेस जेपी ऐसा कहना है कि जे जेपी जो थे वो कांग्रेस के विरोधी नहीं थे, वो वो विरोधी थे कि जो अधिनायकवाद की विरोधी थे, वो तानाशाही के विरोधी थे।
इंदिरा विरोधी थे, कांग्रेस के खिलाफ न लड़े थे। और अब भारतीय जन जनसंघ, जिसको बाद में भारतीय जनता पार्टी कहा गया, उसने तो अपना पूरा मेहनत ही उन्नीस सौ बावन का बीस साल पच्चीस साल की पार्टी ही जनता पार्टी में जेपी के कहने पे डाल दिया। और जेपी ने जो कहा था कि फासिस्ट ताकत को यदि एक परसेंट आप मानते हो तो मैं सौ गुना फासिस्ट हूं, तो अब इसके बाद कुछ बचता नहीं है। ये लोग को बोलने दीजिए। देखिए, ऐसे लोग मुख्यमंत्री रहेंगे तो बिहार का क्या होगा? दुर्भाग्य है ना, ऐसे ऐसे मुख्यमंत्री बन के बैठे हैं, दुर्भाग्य है बिहार के लिए।
लेकिन वो ये भी कह रहे हैं कि भाई आप लोगों को तो अमित शाह आए थे, अमित शाह ने कहा कि जो कांग्रेस के विरोध थे वो कांग्रेस के साथ चले गए, आप वो पलटवार कर रहे हैं कि वो तो कुछ जानते ही नहीं, बिहार के बारे में क्या जानते हैं, कांग्रेस के जेपी के बारे में क्या जानते हैं, उनको कुछ महत्व, उनका कोई नोटिस नहीं लेते, उनका कोई वैल्यू नहीं है।
नहीं, स्वाभाविक है, उनके लिए तो वैल्यू है ही नहीं, क्योंकि उनको याद ही नहीं है कि जेपी ने क्या क्या पढ़ाया था। जेपी ने जो जयप्रकाश जी के विचारधारा थे, उस विचारधारा याद रहे तब तो, क्योंकि ऐसा ऐसा मुख्यमंत्री हम लोगों ने प्रोडक्ट किया। एक लालू थे, जो लालू यादव ने ऐसा विचारधारा बिहार में दिया कि गुंडा राज स्थापित हो गया, दूसरे ने भ्रष्टाचार स्थापित कर दिया, अब बचा क्या है? ऐसे लोग मुख्यमंत्री होंगे तो बिहार का यही हाल होगा।
तो वो कह रहे हैं कि जेपी के सच्चे अनुयायी तो वही हैं, वही लोग हैं, उन उस आंदोलन से निकले हुए हैं।
नहीं, स्वाभाविक है, यदि ये विचारधारा था तो हम क्षमा चाहते हैं कि ऐसा विचारधारा हम लोग जीवन में नहीं अपना सकते। जेपी को बदनाम मत कीजिए, जेपी का विचारधारा ये नहीं था, नीतीश कुमार के विचारधारा, लालू यादव के विचारधारा हो सकते हैं।
सात पार्टी बदल चुके हैं, आठवें की तैयारी है। इसलिए विचारधारा की बात मत समझाइए। जो बिहार के मुख्यमंत्री हैं वो कितनी बार पलटी मारेंगे, और क्योंकि अब तो ये भी फ्रस्ट्रेशन है कि 24 में 24 तक हमको मुख्यमंत्री रहने देगा कि नहीं रहने देगा। तो जनता दल यूनाइटेड के जो विधायक सांसद जो लालू जी से लड़ते रहे, अब वहां बैठ के इंतजार क्या कर रहे हैं साथियों? अब तो खुला मंच है, बिगुल बजाइए, नीतीश कुमार अब जाने की तैयारी कर रहे हैं। अब तो जनता दल यूनाइटेड भी खत्म होगी।
आप लोग ऑफर लगातार दे, दे रहे हैं, दिवाली ऑफर दे रहे हैं क्या कि जेडीयू लगातार मंच से बोल रहे हैं कि आ जाइए?
देखिए, जो लड़ने वाले हैं उनसे हम लोग आग्रह कर रहे हैं। हम लोग ऐसा नहीं कर रहे हैं कि जो लड़ा नहीं है तो इधर आ जाइए। जो लालू यादव के अत्याचार को लड़ा है और नीतीश के कुपाप को झेला है, उसको जरूर भारतीय जनता पार्टी के साथ आना चाहिए।
लेकिन जहां तक आने वाले राजनीति की बात है, आपको उपचुनाव है दो जगह, चाहे मोकामा हो चाहे गोपालगंज हो, उसको लेकर के आप लोगों की क्या तैयारी है और क्या आप लोग टक्कर में भी रहेंगे?
देखिए, हम लोग की तैयारी क्या है वो देख लीजिए कि जनता दल यूनाइटेड को हिम्मत भी नहीं है कि वो चुनाव लड़ रही है। यही है तैयारी हमारी।
तो, तो महागठबंधन में है ना।
अरे महागठबंधन क्या होता है? पहले कांग्रेस लड़ी थी, लड़ रही है क्या? नहीं ना लड़ रही है। तो देखिए, ये सब चलता रहेगा। या पूर्ण रूप भाजपा का सरकार बनेगा, इतना स्वस्थ रहिए।
तो ये थे हमारे साथ नेता प्रतिपक्ष विधान बिहार विधान परिषद में सम्राट चौधरी। कैमरामैन निशांत के साथ धीरज ठाकुर, जी मीडिया, पटना।